क्राइम पेट्रोल डायल एक शूने शूने में आप सब का स्वागत है एक बेहतर कल की उमीद में संघर्ष तो हम सभी करते हैं लेकिन क्या ये ख्याल रखते हैं कि आने वाला कल गुजरे वे कल का हिसाब चुटता करता है साथ, साथ, मेरी बेटी कल राज से लापता है साथ बेटी, आराम से बेटी ही बेल साथ, कल राज से उसका फोन नहीं लग रहा मैंने बहुत मिलाया यहां महां ढूंडा भी लेकिन कहीं नहीं मिली साथ उसकी फोटो है आपके पास? जी पारुल्ला में इसका ये मुबाइल फोन लगती है अपने पास? जी साथ नमर दीजी जी नो आठ दो चार छे आठ छे तीन उसकी उम्र, रंग, कद, सब कुछ लिखवाई है उम्र, उन्नीस साल, रंग, गोरा, कद, सबापाँ, साथ पाँच फोटो होगा साथ पहन क्या रखा था उसने? सलवार सूटी पहनती है पारुल्ल के खरके आस-पास पूछ ताच करो शायद कोई इंफोमेशन आत लगे साथ इसे जानती है साथ पारुल्ल, पर ये राजेंदर भाई की बेटी कैसे हो सकती है कैसे हो सकती है मतलब? साथ राजेंदर भाई पारुल को अपनी बेटी की तरह मानते थी और कविता बोल रही थी कि पारूल राजेंदर भाई के दोस्त की बेटी है कविता? कौन है कविता? साब राजेंदर भाई की बीवी वो तो खुद 23-24 साल की है उसकी बेटी पारूल कैसे हो सकती है? उसकी तो खुद की 6-7 साल के अपनी बेटी है मुझे ममा के पास जाना है आयशी बेटा मुझे ममा के पास ले चलो मा मुझे ममा के पास ले चलो मुझे ममा के पास ले चलो हाँ ममी आएंगे ना बेटा मुझे ममा के पास जाना है मुझे ले चलो हाँ बेटा जाएंगे ममा के पास जाएंगे ने चली, आपने कुछ खाया है कि ने? हाँ हाँ, लेके जा रहे, आये. हाँ हाँ, रो मर लेके जाएंगे. आयूशे कि मेरी बेटी हैं और पारुल भे. पारुल मेरी पहली बीवी से है, और आयूशे दूसरी से. मेरी पहली बीवी का ध्यान थो गया था, इसने पाद्मी को यहां लिया है अभी है कहां तुमारी दूसरी बीबी? पता नहीं पता नहीं मत बहुत कविता का रहना ना रहना एक बराबर है वो घर में नहीं टिकती कई कई दिनों तक तो घर वापिस नहीं आती क्यों? कहीं पर जॉब करती है के वह? पास में एक ब्यूटी पार्लर ही लेकिन उसका चरीतर अच्छा नहीं है साब साब मोहले वाले अपने घर के मर्दों को कविता के साय से भी बचा कर रहते थे ऐसी औरत का क्या वरोसा कब किसको फंसा ले? कल मैंने कविता को फोन करके बोला कि पारूल मिलने रही है वो घर आके आयूशी को संभाल ले ताकि मैं पारूल को ढून सकूँ लेक्म उसने मेरा फोन काट दिया नमबर दीजे कविता का नो आठ दो चार पास दिन साथ आप जिस नमबर को टाइल कर रहे है वो इस समे स्विच्ट ओफ है उसको फोन तो स्विच्ट ओफ है भाग गई होगी किसी के साथ मेरा उससे कोई लेना देना नहीं कौन से ब्यूटी पैलर में काम करती है वो सर आज कविता आई हैं कल आई थी आई थी लेकिन शाम को छे बजी के आसपास आई थी पारूल से आखरी बार बात कब हुई है कल शाम फोन पे करीब साड़े चार बजे बात हुई थी हाँ बिटिया मेरी अपने दोस्त से बात हुई है हाँ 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 वो दो चार दिन में तेरा किसी अच्छे कालिज में दाखला करवा देगा ठीक है बाबा कहा है तू मैं आयूशी को टूशन चोड़ने जा रही थी हाँ पारूल आयूशी को टूशन के लिए छोड़ने आई थी लेकिन उसको लेने के लिए नहीं आई तो फिर लेने कौन आया था कोई नहीं आया फिर मैंने पारूल को फोन किया पारूल का फोन बन जा रहा था तब मैंने कविता को फोन मिला है कविता ने मेरा फोन नहीं उठाय रात को खुद आयूशी के पापा राजिंदर जी उसको लेकि गया अच्छा पारूल आयूशी घुल मिल गई थी यह तो ठीक है लेकिन आपने कविता से जूट के बोला कि पारूल आपके दोस्की बेटी है कविता के लिए सब जूट एक बराबर है उसे ना मेरी फिक्र है ना आयूशी के और वैसे भी सोचा के पारूल शादी के लायक हो गई है एक दो साल में उसे विदाई करना है तो कविता को सच बता कर घर की शान्ती क्यों भंग करो हो सकता है कविता को अब इस जूट का पता चल क्या हो कल वो शाम शे बजे के बाद आई इसकी कोई खास वज़ा है सरकर उसकी दो बजे तक की छूट की थी लेकिन शाम तक वो आई नहीं लेकिन शे बजे के आसपास वो आ गए तो काफी आफरत अफरी में थी सॉरी लेट हो गई है दो बजे का बूला था और छे बजे आई है आज पगार का दिन है और मुझे पैसो की बहुत जरूरत है लेकिन कल चे एकदम टाइम टू टाइम आजाओंगी काम ठीक से करती नहीं है लेकिन पगार का बराबर याद रहता है जहां भी काम कर चोट्टी के टाइम ही पगार मिलीगी जहां भी देख के रहे है वो सोच रही थी पगार लेके निकल जाएगी लेकिन मैंने उसे काम पे लगा दिया उसका फोन बार-बार बज़रा था लेकिन इसने उठाया नहीं काफी देर के बाद उसने कॉल रिसेट की पोन पे बात करने के बाद गरगर आने लगे कि उसे घर जाना है मैंने उसे पगार दिया और वो चली गए है है वोड्य को पोस्त माटं के लिए फिजो यह संने अस्पास कि एरिमे स्क्रों तो तुम। सुमॉली, सुमॉली साब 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 वो हमारी बेटी पारूल नहीं है हमारी बेटी मरने सकती साब हम तो ही चाहेंगे कि पारूल सही सलामत हूं फिर भी आपका और डेड़ बॉडी का डियने मैच करके देख लेते हैं चिर्गे हाईए जाई जाई साब बोरी बली रेलबे ट्रैक पर जो लास्ट मिली थी उसकी पूसमाटब रिपोर्ट आ चुकी है हत्य अगला घोड कर की गई है और सर उस शाम आठ वजे कविता को गोरे गाउं के एक पीसेओ से कॉल आया लेकिन राजिंद का फॉन उसने बीटी पाला से निकलने के बाद सबा आठ वजे उठाया सर राजिंद के इस ब्यान में भी सचाई है कि कविता अच्छे चरित के नहीं थी क्योंकि उसको शहर के अलगले पीसेओ से अक्सर कॉल आ देते सर हो सकता है कि कविता नहीं चाहती थी कि राजिंद को उसके लवर्ज का पता चले इसलिए उसने अपने लवर से PCO से कॉल करने के लिए लेकिन कामत हमें जानना ही है कि कविता के एफेर्स का पारूल के गायवनिस क्या कनेक्शन है कनेक्शन हो सकता है सर पारूल ने आयश्यू का शाम चार बजे टूशन छोड़ा लेकिन लेने नहीं पहुंची और फिर जब टूटर ने कविता को फॉन किया लेकिन कविता ने फॉन नहीं उठाया और ठीक शाम साड़े पांच बजे जब पारूल का फॉन आफ होता है तब उसके फॉन की लोकेशन उसके घरवाली एरिया के थी और वहीं पे कविता छे बजे तब बीटी पाला नहीं पहुंचती है लेकिन उससे पहले उसके फॉन की लोकेशन उसी एरिया के यहां पे पारूल का फॉन आफ होता है राजिंदर के खड़ जाओ फॉरब शर्ब बेटा पापा को काम पे जाना है ना आप उशाद आए के साथ जाओ और देखो इन्हें परिशान मत करना है अमा अमा भी आए कि शंक को बेटा चल बेटा साव आप पारूल को कुछ पता चला चाबी निका लिए जी चाबी दीजे मेरे को पूरा घर चेक करो तुम अदर जाओ कविता भले ही तीरिया चरितर थी लेकिन उसका पारूल से कभी कोई जगड़ा नहीं हुआ बलकि वो तो पारूल के आने से खुश थी वो कैसे कविता एक नंबर के आलसी थी और पारूल ने आते ही घर का काम काज और रसोई सब संभाल लिया था सर कुछ नहीं मिला सर मैंने राजन का घर अच्छी तरीके से चेक किया लेकिन किसी तरह के बलर्ड इस्टेन या मडर का कोई भी कलू नहीं मिला सर मैंने राजन का घर अच्छी तरीके से चेक किया लेकिन किसी तरह के बलर्ड स्टेन या मडर का कोई भी कलू नहीं मिला पारूल और कविता का अचाना गायब हो जाना ये संदेख खड़ा कर रहा था कि शायद कविता पारूल की हत्या करके फराग हो गई है और कविता के चरित्र से जुड़े खुलासे भी इस थियोरी को स्ट्रॉंग बना रहे थे लेकिन रेलबेर ट्रैक के पास मिली डेड बाडी का डियने पारूल के पिता के डियने से मैच नहीं हुआ था अगर वो बोडी पारूल की नहीं है तो पारूल के साथ ऐसा क्या हुआ जो अचानक लापता हो गई और ये कविता के गायव होने का क्या राज है सब पारूल के कॉल रिकॉर्ड में एक अंकित नाम के लड़के का भी नंबर है और इन दोनों के बीच में अक्सर कॉल होते थे सर अंकित का ये नंबर बिहार का है लेकिन पिछले डेड़ महिने से ये नंबर मुंबई में अक्टिव है यह देखेज़े लेकिन सर गौर करने वाली बात ये है कि पारूल का ये नंबर उसके पिता राजिंद के नाम पर तो रेइस्टर है लेकिन राजिंद के दिये गए नंबर के लाबा एक और नंबर पारूल के रिकॉर्ड में है वो भी राजिन के नापे रेइस्टर्ट है और पारूल अक्सार इस नमबर पर भी कॉल करती थी सर पारूल का मोबाइल अजमेर में कुछ दिर के लिए आन हुआ था यह भई नमबर है जिसके बारे मैंने आपको बताया था अजमेर से पारूल के फोन से इसी नमबर पर कॉल हुआ था इसका मतलब यह हुआ अकामत कि इस कॉल रिकॉर्ड में कविता और अंकित के फोन नमबर के इलावा तीन नमबर ऐसे हैं जो राजेंदर के नापे रिस्टर्ट है एक वो नमबर जो पारूल यूज करती थी जो अभी अजमेर में आन हुआ है दूसरा राजेंदर का अपना नमबर जो वो खुद इस्तमाल करता है और तीसरा वो नमबर जिस पर अभी अजमेर से कॉल हुआ ये नमबर कौन इस्तमाल करता है साथ पारूल की पिता राजंदर जी आना साथ अभी पारूल का फोन आये था लेकिन उसकी आवाज नहीं आई और जब हमने उसे फोन किया तो उसका फोन बन था हमें पारूल की बहुत फिकर हो रही है साथ वो नंबर अजमेर में अक्टिव था वहीं से कॉल हुआ पारूल अजमेर क्यों जाएगी साथ ये तो हमें आप बताईए हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहे साथ समझ में तो हमें भी एक बात नहीं आ रही है आपने हमें जो अपना नंबर दिया था वो अलग है लेकिन अभी अजमेर से जो कॉल हुआ वो अलग नंबर पर कॉल हुआ जी साथ ये मेरा दूसरा नंबर है दरअसल पारूल के पास मुंबई की आईडी नहीं थी मैंने उसे अपने आईडी से सिम खरीद कर दिया तो अपने लिए एक नया सिम ले लिया क्यों? हम इलेक्ट्रिशन है साथ ये हमारे पुराने नंबर पर बराबर से नेटवर्क नहीं आता इसलिए हमने ये नया नंबर लिया ताकि इस नंबर पर फोन ना लगे तो पार्टी दूसरे नंबर पर कॉल कर सके और काम हाथ से न जाए साथ ये अंकित कौन है? पारूल का मंगेतर है साथ अंकित बहुत अच्छा लड़का है साथ जब सिख पारूल गायव हुई है अंकित बहुत परिशान रहता है अभी है कहां अंकित? मुंबई में ही है देखे हम कहने हैं न आप चिंता मत ही कीजिए हम अपने चचा को फोन करते हैं और कहते हैं कि अपनी पार्टी का आज मेर साखा में कोई कनेक्शन निकाले और अपने किसी कार्य करता को पारूल की तलाश में लगा दे माँ ठीक है? अच्छा हम आपसे बात में बात करते हैं कोई आया है जी जी पिलकुल खैरियत सर पारूल की माँ के गुजरने बाद पारूल मुंबई आ गई तो हमने सोचा कि हम भी मुंबई आ जाते हैं कोई काम डूढ़ेंगे यहां पर और पारूल से शादी भी कर लेंगे अज मेर में ऐसा कोई है जिसे पारूल जानती हूँ नहीं सर तुम आखरी बार कम मिले थे पारूल से करीबन एक हफ़ता हो गया सर गेट पर फिंटिया चलोगी मेह सर रात को बहुत खूबस्वरत लगता है नहीं पापा ने कहा था कि रात होने से पहले घर आ जाना और तुम हमें रात को गुवाना चाते हो हाथ तो अपने पापा को फून करके बोल दो तो गयर थोड़ी नहीं परसी हम तुम से शादी करने वाले हैं अच्छा नौकरी डून लिए नौकरी के लिए ट्राइ कर रहा है मेल जाएगी जलती तो ठीक है तुम नौकरी डूनडो तब तक हम अपना ग्राजूशन पूरा कर लेंगे और उसके बाद शादी कर देंगे तब तक मेल मुलाकात सिब दिन में है ठीक है हम चलते है पारून की सौतेली मा कविता के बारे में उसने कभी कुछ बताया तुमें कभी कभी बात करती थी वो अनके बारे में क्या बात करती थी पारूल पारूल बेटा पारूल अभी अभी पारूल का फोन फिर से अजमेर में होन हुआ है पर लोकेशन दूसरी थी और इस बार भी राजेंदर के नए नंबर पर कॉल हुआ ऐसा राजेंदर को फोन लगा? हाँ सब उसका फोन आया था लेकिन उठाते ही कट गया सर्थ मैंने अजमेर पूलिस को दूसरी लोकेशन के बार में अपडेट कर दिया पर पारूल का फोन जिस लोकेशन पर पहले ओन हुआ था वहां से कोई लीड नी मिला है सर्थ ये बात तो तह है कामत ये फोन पारूल नहीं कोई और कर रहा है सर्थ हो सकता है ये कवीता हो पता लगाओ कवीता का अजमेर से क्या कनेक्शन है? वह वाकए में पारूल का मड़र करके अपने किसी आशिक के साथ भागिये या पर कहानी कुछ और है सब गोरे गाओं के जिस पीसी ओ से कवीता को आखरी बार कॉल हुआ था वहां आसपास में कोई CCTV नहीं है और किसने कॉल किया था उसका भी कोई क्लू नहीं हुला है सा मुंबई के जिन जिन पीसी ओ से कवीता को फोन हुए थे हर जगा पूछताच करो और कवीता को जिन जिन लोगों के साथ देखा गया था सबका स्केच बरवाने की कोशिच करो और हाँ ये भी पता लगाओ के कवीता का कोई दूसरा नंबर तो नहीं है पारूल अजमेर गई या फिर सिर्फ पारूल के नंबर को अजमेर ट्रावल करवाया गया इस पहली को समझने के लिए हमें कवीता से जुड़े सभी लोगों का पता लगाना होगा पारूल के फोन से किये गए ब्लैंक कॉल्स वाकई कवीता दूरा किये गए थे ये पता लगा पाना फिलाल मुश्किल था कवीता के कई अफैर्स के बयान तो सामने आये थे लेकिन वो अपने किस प्रेमी के साथ फरार थी ये पता लगाना भी आसान नहीं था क्योंकि उसकी जिंदगी में कोई एक प्रेमी नहीं था लेकिन ये माना जा रहा था कि इन अपराधों में कवीता के किसी न किसी लवर का भी हाथ हो सकता है जिसका पता करने के लिए एक तरफ मुंबाई पुलिस उन लोगों का पता लगा रही थी जिनका कविता से अफैर हो सकता था वहीं दूसरी तरफ अजमेर पुलिस भी इस केस से जुड़ी इंफोर्मेशन जुटाने का प्रयास कर रही थी सर कविता के दूसरे किसी नंबर का तो पता नहीं चला लेकिन ये उन आदमियों के फोटोग्राफ्स और स्केच है जिन्होंने कविता को PCO से कॉल किया था और सर ये उस आदमी का स्केच जिसको पिछले दिनों कविता के साथ देखा गया सर मैंने ये फोटोग्राप्स और स्केच उस गोरे गाउँ वाले PCO ओनर को दिखा है जहाजर कविता को आखरी बार कॉल हुए थे लेकिन पहचान नहीं हो पाई सा कैसे भी करके इनकी पहचान करो और हाँ, जिस दिन पारवल और कविता गायब हुए हैं उस दिन अजमेर रूट पे जाने वाली सभी ट्रेंस का रेजर्वेशन डेटा निकलो सर सर, मुझे नहीं पता कविता अजमेर में है या मुंबई में मेर तो उसे बात हुए कई महीने हो चुके है मान लेते हैं तो मैं नहीं बता लेकिन मुबाईल होते हुए भी कविता को PCO से फोन क्यों करते थे सर, एक बार कविता की पती ने मुझे और कविता को मार्केट में देख लिया था परें मार्केट में उसने मेरे पिटाई की सर, बहुत ही शक्की इनसान है वो उसका पती शक्की है तुम बड़े चरित्रिवान हो सर देखे जैसा आप सोच रहें ऐसा कुछ भी नहीं है हमारे बीच वो हमके वल अच्छे दोस्त थे सर तो तुम्हारी इस दोस्ती के बारे में तुम्हारी भीवी को पता है ठीक है जा सकते है थैंक्यू सर सर जिस राद पारू लापता हुई उस राद सबा ग्यारा बज़े जैपुर दूरंतों में कवीता उसकी बीटी आयूशी और किसी मनीश के नाम पे टिकेट बुक थी मनीश वो कमीनी मनीश के साथ इन में से कौन है मनीश यह यह वो कमीना दोस्ते हैं हमारा लेकिन हम नहीं जानते थे कि वो हमारी पीट पीछे हमारी बीवी के साथ अज में पारूल पारूल बेटा पारूल साब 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 हमारी पारूल को बचा लीजी साब हमारी पारूल को बचा लीजी हमें बहुत फिकर हो रही है उसकी साब पारूल के लौट आने की उमीद उसके पिता ने अब तक जिन्दा तो रखी थी लेकिन अब ये उमीद दम तोड रही थी पुलिस जब मनीश के घर पहुँची तो पारूल की हत्या का संदे आखिरकार प्रमार में बतल गया यंँभूल पारू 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 बेटा पारू बेटा पारू बेटीया हम जानते हैं हमने तुम्हारे साथ इनसाफ नहीं किया तुम्हे और तुम्हारी माँ को छोड़कर अपने दुनिया में मस्त हो गए हमें एक मौका दे दो हम तुम्हारे दिल कभी नहीं दुखाएंगे पारू ने अपने पिता को उनकी भूल सुधारने का मौका तो दिया लेकिन जिंदगी ने उससे जीने का मौका चीन लिया पारूल की डेड बॉडी मिलने के बाद पुलिस ने कविता और मनीश की तलाश तेज कर दी पुलिस अब अजमेर में कविता और मनीश तक पहुँचने की लीड तलाश रही थी लेकिन पारूल की हत्या क्यों और किन हालात में हुई इस हत्या का मोटिव क्या था क्या कविता को पता चल गया था कि पारूल राजेंदर की पहली पत्नी की बेटी है लेकिन अगर कविता को किसी के साथ भागना ही था तो उसे राजेंदर और पारूल के रिष्टे से क्या फर्क पड़ता था। ऐसे कई और पहलो इस केस से जुड़े थे जिनके समीकरन जोडने की कोशिश की जा रही थी। पारूल की डेट बोड़ी मनीश के घर से मिली तो क्या पारूल की हत्या मनीश के घर पे हुई और अगर ऐसा है तो सवाल ये उड़ता है कामत कि जो लड़की मुंबई में जादा लोगों को जानती तक नहीं वो अपनी सौतेली मा के लवर के घर पे का करने गई जबकि उसका फून साड़े पांच बज़े तक उसके घर वाले अरिया में एक्टिव था सर ये भी कंफर्म है कि कविता शाम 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 साथ बज़े तक बीटी पालर में थी और मनिश का घर गोरे गाउं में तो हो सकता है कि मनिश नहीं उस पीसियो से शाम साथ बज़े कविता को पॉल किया और कविता भी साथ बज़े के बाद मनिश के घर पे गई हो अब सवाल ये उड़ता है सर कि पारूल खुद मनिश के साथ उसके घर पे गई या कविता चाला की से उसे अपने साथ बहाँ पर ले गई ये दोनों possibilities तो है पर शाम साले 5 बजे पारूल का फॉन मलाड में बंद होने का चकर भी समझना होगा सा क्या पारूल का मडर कविता को उस PCO से फॉन आने से पहले हुआ या कविता के ब्यूटी पारलर से निकलने के पार था सवाल ये भी उड़ता है कामत कि अगर उस दिर अजमेर की ट्रेन में मनीश, कविता और आयूशी तीनों के टिकट बुक थे तो फिर ये दोनों आयूशी को अपने साथ ले के क्यों नहीं गए आयूशी अजमेर क्यों नहीं गई और पारूल मनीश के घर कैसे पहुंची ये समझने के लिए हमें पारूल और कविता की एक्वेशन को समझना होगा सिर्फ बाहर वालों से ही नहीं आयूशी से भी पूछताच करनी पड़ेगी बिटा आपको पारूल दीदी अच्छी लगती थी और आपकी मम्मा अउकल कुछ पोच रहे हैं बताओ अच्छा एक बात बताओ आपकी पारूल दीदी और आपकी मम्मा दोनों फ्रेंड्स थे ये तना धरी भी क्यों है सर मुझे नहीं पता ये कविता की स्टेप डॉटर थी हाँ लेकिन एक दो बारे से मैंने कविता का पीछा करते हुए देखा था सर कविता के ब्यूटी पालर के कलेग आयूशी के ट्विशन टीचर और कुछ पड़ोसी नहीं बताया कि पिछली दिनों पारूल को कविता की जासुजी करते हुए देखा गया सर उनके बयानों से तो लगता है कि पारूल कविता की जासुजी कर रही थी और शायद कविता का पीछा करते करते वो उस रात मनिश के घर पे पहुँची सर कई ऐसा तो नहीं कि पारूल कविता के अफेर्स का फायदा उठा के कविता या उसके लवर्स को ब्लेक मेल कर रही हो लेकिन ये बात समझ में नहीं है एकामत कि पारूल ये सब कर क्यों रही थी या फिर उससे ये सब कोई करवा रहा था साब हमने पारूल से बोला था कि कविता पर नजर रखे और पता लगा है कि उसका किस किस के साथ चक्कर उसके चक्कर के बारे में पता लगा कि क्या करने वाले थे तलाग देना चाहते थे तलाग तो वैसे भी दिया जा सकता है उसके लिए जासूसी करवाने की क्या जरूर होती हम नहीं चाहते थे कि कोट उस्तिरिया चरित्र को माँ समझ कर हमारी आयूशी उसे सौंप दे हम अपनी पारूल और आयूशी का पालन पूशन हम खुद करना चाहते थे इसलिए उसके खिलाफ सुबूच उटा कर तलाग देने की सूची क्या क्या सुबूच उटा है कोई सुबूच था पारूल के हत्या से कुछ दिन पहले ये बेवोपूफ ख्याल हमारे दिमाग में आया हम तो पच्टार है क्यों अपनी बच्ची को उस डायन की जासूसी में लगाया ख्ला गई हमारी बच्ची को खावे पारूल के पिता ने भले ही अपनी मंच्छा साफ कर दी थी लेकिन उनका ये बयान इस बात की पुष्टी कर रहा था कि पारूल कविता की जासूसी कर रही थी और ये इस केस में एक चौकाने वाला एंगल था और ये एंगल इस केस को एक ऐसे टैंजन पर ले जाने वाला था जिसमें चल, कपट, जूट, फरेब, नफरत इंसानी ज़स्बात का हर वो नेगेटिव एमोशन था कि जिसका रंग अगर किसी पर चड़ जाए तो रिष्टे क्या, इंसानियत की हदे भी लांग दी जाती है कहते हैं कि डूबने वाले को तिनके का साहरा भी काफी होता है लेकिन जो खुद अपनी नाव में छेद करे उसे डूबने से कोई नहीं बचा सकता सर, अजमेर पुलिस मेंमनीश कोजमेर के गैस्टाउच से गृफतार किया है लेकिन उसके साथ कवीता नहीं थी इट्स को कवीता का है, मुझे नहीं बटा वो मेरे साथ अजमेर नहीं आई तु किया सुचता है ? कविता को बचा के Murder Chaar से बच जाएगा ? सर्व बैनी कोई Murder ने किया सर पारूल की बड़ी तेरे गढ़ से मिली है उसका फोन भी तेरे पास से मिला है सर्व ये फोन कविता ने मुझे दिया था उस मिमराॉड का पारूल सर सर मेरे घर की चाब भी विए उसी के पास रहती थी घर तो उसने कहीं गर उजाड़े हैं तुने उसमें ऐसा क्या देखा? जो तेरे घर की चाब भी उसने अपने पन्लू में बाझ दी? सर मैं एक एलेक्ट्रिकल इंजेर हूँ और राजे इंद्र एक मामूल सा एलेक्ट्रेशा मेरे उठाए हुए टेकोपे मेरे अंडरकाम करता था मुझे हरानी होती थी सर कि उसकी वाइफ उससे आठारा साल छोटी है लेकिन सर मैंने कभी उस पर कोई चांस नहीं मारा सर शुरुवात उसने किय थी आप राजन देशे क्या गरब नहीं वो तो नहीं है लेकिन आप अंजर आईए ना नहीं मैं चलता हूँ आई नहीं आईए तो प्लीज आईए कुछुरुती मैं ऐसा बेका कि को समान नहीं पाया हमारी मुलाकाते बढ़ने लगी तब उसने बताए कि राजेंदर उसे मारता था उस पर शक करता था कुछ दिन पहले मुझे अजमेर से एक जॉब आफर हुई तो मनीश देको ना कितना चोटा सा गंदा सा घर है मुझे नहीं रहना इस घर में तुम मुझे अपने साथ अजमेर ले चलो ना प्लीज लेकन राजेंदर क्या है मुझे नहीं रहना उस ख़डूस के साथ मैं तुम से शादी करना चाहते हूं सच हमारे अजमेर जाने का प्लान तो अगले मैंने का था लेकिन उस दिन अचानल को उसका कॉला है हाँ बोलो मनीश हमें आज रात ही अजमेर जाना होगा आज रात? सवाल मत करो और जल्दी से पैकिंग करके मुझे फोन करो ठीक है मैं बेट कर रही हूं तुमारा मैंने पैकिंग की और उसे कॉल किया वो घरा के बोली की मनीश तुम जाओ मैं तुमें अजमेर में मिलूंगी लेकिन तुम तुम सवाल मत करो राजियन तुको पता लग गया है कि हम दोनों भाग रहे हैं पता लग गया मतलब कैसे पता लग गया? राजियन ने अपनी बेटी पारूल को हमारी जासूसी में लगा रखा है उसकी फोन में हमारी फोटोस भी है वो यही आ रहा है तुम प्लीज जल्दी से निकलो और तुम? तुम कैसे आपनी? उसने अयूशी को कहीं चुपा दिया है मैं कैसे भी करके आयूशी को लेके अजमेर पहुच जाओंगी लेकिन तुम चाहो वो यही आ रहा है अगर तुम दोनों का सामना हो गया तो बहुत बड़ी प्रॉबलम हो जाएगी और हाँ यह फोन मुझे दे दो वो मेरी फोन का बालेंस खताम हो गया है लेकिन मैं तुम से कॉंटाट कैसे करूँगा अरी पारूल का मुबाइल दिया ना मैंने तुमे लेकिन अभी अन मत करना अज मेर पहुच करी फोन करना और मैं तुमें यह एक नंबर दे रही हूँ इस वाले नंबर पर कॉल करना लेकिन मेरे फोन पर बिल्कुल कॉल मत करना यह नंबर किसका है यह मेरा नया नंबर है इस नंबर पर कॉल करने पर बोला था से फोन दीजिए सुरे तो वही नंबर या तो कविता ने तुझे कहा कि यह उसका नया नंबर है तेरा फोन उसने लिया और उसने तुझे यह पारूल का फोन थमा दिया यह सर लेकिन इस फोन में तो कोई फोटो नहीं है सर कविता ने डिलेट कर दियोंगे मैंने तो देखे तक नहीं है अजमेर आने के बाद फोन आन किया और अपने नमबर पे कॉल किया तो फोन बन था फिर कविता के नहीं नमबर पे कॉल किया तो राजे इन ने फोन उठाया फिर? फिर मैंने दुबारा कॉल किया तो भी राजे इन नहीं उठाया तो उसके बाद से मैंने फोन बंदी कर दिया था PCO से कई बार अपने नंबर पे और कविता के पुराणे नंबर पे कॉल किया तो दोनों नंबर बंद थी सर अगर कविता तेरे साथ नहीं आई तो फर टिकेट आयूशी, कविता और तेरे नाम में बुग क्यों किया था सर टिकेट तो मैने तभी बुग करा ली थी जब कविता न आ ज मेर भागने की बात कहिती लेकिन सर उस टिकेट पर मैं अंके लए ज म exam era आया ना मेरे साथ कविता थी न आयूशी थी वे उशा भेन, अच्छा वाप बिल गई, आयूशू को अपने पास रख लेंगी, मुझे किसी काम से जाना है, क्यों, आया कहा गई, मैंने उसे निकाल दिया, मैंसे जल्दी आ कर ले जाओंगा, अच्छा बेटा, सर, जि टेंट से मनिस अजमेर गया तो उस टेंट के टीडी से बात व completion मैनिस अकेला अजमेर गया था, और अजमेर के guest house में भी अकेले रोका था, ना तो वहां कवीता को देखा गया, और अजमेर में कहीं भी कवीता के देखे जाने का clue मिला है सहूँ सर अगर मनीश सच बोल रहा है तो उसके बयान से ये क्लू मिलता है कि कविता को पता चल चुका था कि पारोल राजिंद की पहली बीबी की बेटी थी राजिंद ने अपनी बेटी पारोल को हमारी जासूसी में लगा रखा है और राजेन ने भी बताया था कि वो पारूल से कवीता की जासुजी करवाता था कवीता का मोबाइल पारूल के हाथ लगा तो हो सकता है कि कवीता के हाथ तो पारूल तो मडर हो गया हो पर सवाल ये उड़ता है कामत कि क्या कविता ने मनीश को अजमेर सर्फ इसलिए भगाया क्योंकि वो पारूल की लाश को उसके घर में टिकाने लगाना चाहती थी अगर ऐसा है तो ये काम अकेली और अउरत के बसका नहीं लगता सर हो सकता है उसका साथ उसके किसी आशक ने दिया हो और मनीश को फंसा कर वहां सो उसके साथ निकल गई हो ये भी हो सकता है कि कविता कहीं भागी ना हो बल्कि पारूल की हत्ता के बाद वो राजेंदर के बदले की शिकार बन गई हो कामत बुर्यवली पुलीस से पता करो जिस दड़की की लाज रेल्यो ट्रैक में मिली थी उसकी पैचान हुई सर सर पारूल की पिता के बारे में कुछ बाते पता चलिए सर वो औरत वही है जिसे पारूल के पिता ने आयूशी के आया बना के रखा था राजेंदर ने इस औरत को बोरी वली के एक लॉज के बाहर से रिसीप किया था और कुरला स्टेशन से बिहार के टेंड में बिठा दिया DNA रिपोर्ट से साफ हो गया कि वो लाश राजेंदर की दूसरी बीवी कविता की ही थी साब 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 हमने कविता को नहीं मारा हमारा यकीन की जेम सच बोले है साब कैसे यकीन करें तेरा तेरी पहली बीवी मर चुकी है ना किशोरी जीते जी तुने अपनी पहली बीवी को स्वरगवासी पताया और तुने हमसे एक नहीं कई जुड बोले है तुने हमसे ये भी चुपाया कि कविता तेरी साली थी कविता जैसी भी थी हमें पता चल गया है लेकिन ये भी सच है कि आच साल पहले तो अपनी बीवी और बेटी को छोड़कर कविता को मुंबई भगा के ला आता वो हमारी जिन्दगी की ऐसी गलती थी जिसका खामयाजा हम आज तक भूगत रहें लेकिन ये भी सच है कि कविता ने गाउं से मुंबई आने के लिए हमारा सीड़ी की तरह इस्तिमाल किया वो मुंबई हमारी बीवी बन कर तो आ गई लेकिन मुंबई की चकाचोंद के सामने उसे हमारी हैसेद बहुत छोटी लगी और अपनी हैसेद बढ़ाने के लिए उना चाने कहां कहां मुं मारने लगी अगर आज के बाद तुने मेरी बीवी से बात की ना तो साले मार दूँगा तुझे हमें ये ऐसास होने लगा था कि वो सुधरेगी नहीं लेकिन गलती सिर्फ कविता की नहीं थी हमने भी आठ साल पहले ये गलती की थी और हमें भी अपनी गलती का धीरे धीरे आईसास होने लगा था बेटा हम जानते हैं हमने तुम्हारे साथ इंसाफ नहीं किया तुम्हें और तुम्हारी मा को छोड़ कर अपने दुनिया में मस्त हो गए हमें एक मौका दे दो हम तुम्हारे दिल कभी नहीं दुखाएंगे पच्छी को मत फुसलाओ समझे ना पहलो उस कुलच्णी को अपने जिन्देगी से दूर फेको फिर हम समझेंगे कि तुम्हें अपने किये पर पचतावा है हम उसे छोड़ देंगे सरला लेकिन हम आयूशी को अपने साथ रखना चाहते हैं अगर तुझे आयूशी की इतनी फिक्र होती तो अपने अपरादों पर परदा नहीं डालता पारूल की मौत का जिम्मेदार भी तू ही है क्योंकि तू उससे कविता की जासूशी करवाता था तू ये भी जानता था कि कविता और मनीश भाग कर अजमेद जाने वाले हैं तू नहीं आयूशी को नजर बंद करके रखा था इसकी वज़े से कविता के हाथों पारूल का मुर्डर हुआ और इतना कुछ होने के बावजूद तू हमारे पास नहीं आया कविता की जान की बीचे पड़ गया तेरा बस चलता तो तू मनीश को भी मार देता नहीं साब तूने उसे मारा नहीं लेकि पारूल की लाज को उसके घर में ठिकाने लगा नहीं साब उस दिन तो हमने पारूल की शकल तक नहीं देखी थी हमें तू ये भी नहीं पता था कि मनीश और कविता के बीच में कोई चक्कर चल रहा फिर हम ये कैसे पता होता कि वो भाग कर अजमेर जाने वाले अब तू ये कहेगा कि तोने कविता को भी नहीं मारा उसे हमने मारा है इन्होंने नहीं और अगर आमारा बस चलता तो उस कलमुही को आठ साल पहले ही मार देते थोन नहीं उठा रही है अगर मेरी पारूल को कुछ हुआ ना तो देख ले ना मैं तुमको क्या करते हूँ कुछ नहीं होगा शांति रख मिलाता हूँ हलो हम बिजी हैं अभी पारूल का है हमी क्या पता बता अच्छा नहीं होगा और यह जादा नाटक मत कर समझी न तो अच्छे से जानती कौन बोल रहा है देदी, जादा देदी देदी मत कर, अगर एक घंटे में हमरी पारू नहीं आई न, तो देख ले न, हमसे बुरा को ही नहीं होगा तो, तो सोजा, जी ममा के पास आना है, लेए चलो न, ममा के पास ले जाएंगे, मैं, मैं तुम्हारी ममा को इंहीं लेकर आँगा, हा? अर्म मेरे अच्छा बज्चा आल país सेकते नहीं बता तुझे पता मेरे बेटी पारुंद का ए शूटबह आप लोगों ने हमसे बुला है ओर अर्मन जा रही है अंटी को लेने मुझे नहीं अरिदह दो लागह मुझ्छे मेरा पतीजी नेगी ना काई सर्लाप पिछले आठ सालों से हमारी गलतियों का बोज ढोड़े गी अपनी गलतियों की सजा उसे कैसे भुगत ले देते साथ लेकिन हमें तो तब तक ये भी नहीं पता था कि हमारी पारूल जिंदा है भी ये नहीं हमने आप से अब तक बहुत सारे जुट बोले इस पर सच बोले आप यकीन कीजिए साथ सच बोले सर अगर राजेंदर सच बोल रहा है तो क्या मनीश ने हमसे जूट बोला या कवीता ने मनीश से जूट बोला जूट तो हमसे अंकित नहीं भी बोला था सर मैं जूट नी बोलना चाता था लेकिन पारूल के पापा मेरे सामने गड़गराने लगे कि उनके मुझे जूट निकल गया लेकिन सर मुझे मुझे उन्होंने ये नी बताया कि पारूल की ममी ने पारूल की छोटी ममी का मडर कर दिया है पारूल कवीता की जासूसी करती थी इस बारे में पारूल ने कभी कुछ बताया नहीं नहीं सर, मुझे तो नहीं पता इस बारे में कुछ तू उसका मंगेतर था, अकसर उससे मिलता रहता था कभी कुछ ऐसा नोटिस नहीं किया नहीं, सर, मैंने पारूड कभी उसकी चोटी ममी Kavita की जासु से लिए नहीं देखा पर हाँ, एक बर हम कैफे में थे और महाँ पर हमने Kavita को देखा था एक आदमी के साथ और सर, वो आदमी उसे पैसे भी दे रहा था कौन आदमी मुझे नहीं पता सर मैं ऐसे बता नहीं पाऊंगा इन में से था कोई हाँ शायद से ही आदमी था सर ये सब पारूल के पिता ने बताया था कि पारूल कवीता की जासुसी तो करती थी लेकिन उसने कभी कवीता के खिलाफ उसे कोई सबूत नहीं दिये जैसा कि अंकेत ने अभी भी बताया कि कोई आदमी कवीता को पैसे दे रहा था सर कही ऐसा थो नहीं कि कवीता ने पारूल को अपने साथ मिला कर अपने लवर्स को ब्लेक्मेल करना शुरू कर दिया हो सर मैं सरच क्या रहा उस सर अंकित के बयान ने पुलिस के सामने जो एंगल रखा, उसकी पुष्टी के लिए पुलिस अब कविता से जुड़े उन सभी आदमियों से पूच्टाच करने लगी, जिनके साथ कविता का अफ्याप था, और जल्द ही इस राज से परदा उठ गया सर, कभी ता जिस बीटी पालर में काम कर रही थी, वहां के लेलना ही नंबर से अंकित को एक बार कॉल हुआ था, और हत्या वाली राग, अंकित न अपने डेविट कार से बैक्शॉप से एक बड़ा बैक खरी दे था, मतलब उसकी शान बट्टी उसी पर भारी बढ़ गई अब बोलेगा या तो ने है, बोलता हूं साम, अरे पारुल तुम यहाँ, दोस्त है तुमारा, मुझे नहीं मिलवाओगी पारुल ने कविता से जूट बोला था कि मेरी और पारुल की मुलाकात में मुंबई में हुई थी, सर्फ पारुल क्या उसकी जासू से करती, वो खुद दो कदम आगे थी, कविता खुद पारुल की जासू से कर रही थी नौकरी दून लिए यार, नौकरी के लिए ट्राइ कर रहा है, मिल जाएगी जलती है अच्छा थीक है, तुम नौकरी दून दो, तब दक हम अपना ग्राइजूशन पूरा कर लेंगे और उसके बाद शादी कर देंगे, तब तक मेल मुलाकात तब दिन में, ठीक है, हम चलते है ठीक है लगता है काफी पुराना है याराना तुनारा ने ने, ऐसा नहीं है, जैसा आप समझ रही है तो उसमें इसमें इना डर्मे वाली क्या बात है वैसे मैं गेटवे उफ इंडिया जाने का सोच रही है तो मगर चलना चाहो तो मेरे साथ चल सकते हो तो चलो ना, इतना सूचने वाली क्या बात है ओटो, ओटो इसे पताने उस औरत में ऐसा क्या जादू था इसे दो मुलाकात के बाद ही मैं पारूल को भूल गया और उसे राज भी नहीं छुपा पाया कि कि पारूल की पापा उसे छोड़कर पारूल और पारूल की ममी को घर लेके आ रहे है मेया और कविता का रिष्टा भी पारूल की मज़रों से नहीं बत सका कोई आहें एक सब्सक्राइब आखिर तुने दिखा दिया ना कि हार मार देख जएसा होता है नहीं अईसा नहीं आइसा नहीं अईसा हो यह पारूल पारूल उटना डरो मत जैसा कह रही हूं वैसा करो ना तुम फसोगे हो ना हम हम मनीश को भर से निकालते हैं तब तक तुम सारी त्यारी करके रखो और हमें मनीश के घर के बाहर में लो मनीश तुम जाओ मैं तुमें अजमें में मिरूंगी तुम तुम सवाल मत करो राजेंदर को पता लग गया है कि हम दोनों भाग रहे हैं झालते हैं सलाखों के पीछे होते हैं उन्हें जिन्दगी भले ही नसीब हो जाए पर उनका पश्चा ताप किसी श्राफ से कम नहीं होता और अपराद की गार जब बेकुसूरों पर गिरती है तो किसी की सांतवना भी उस मासूम को दिलासा नहीं दे सकती यूँ तो हम सबको एक ही जिन्दगी मिलती है लेकिन इस एक जिन्दगी में हम कई जिन्दगियां जीने की सोचते हैं एक सपना पूरा होता है तो दूसरे सपने में जीने लगते हैं एक रिष्टे से मन भर जाता है तो दूसरा रिष्टा जोडने की सोचते हैं माना कि जिन्दगी हर रोज नए बदलाव लाती है, लेकिन अगर हमारा आज सच्चा नहीं है, तो आने वाला कल कभी बहतर नहीं हो सकता. बाया, चोटी मेटी को देखा क्या, कोई नहीं नहीं देखा माडम. नहीं, तुम मेरी मामा नहीं हो, बेटी अब भी तो समझाये था तुम्हें, मैं ही तुम्हारी माँ हूँ, मैंने अपने कोग से जन्म दिया है तुम्हें, तुम मेरा अंश हो, बोलो कौन हूँ मैं? आप भी मेरी मामा हूँ. गुद कर, गुद कर. हर इंसान के मन में कुछ ऐसी दबी हुई खुआशें होती हैं, जो हमेशा पूरी नहीं हो पाती. कई बार ये वक्त के साथ दम तोड़ देती हैं, पर कई बार ये इंसान को बेचैन करने लगती हैं, और इतनी प्रबल हो जाती हैं, कि सही और गलत का फर्क भुलाकर उसे किसी भी हद तक जाने पर मजबूर कर देती हैं. आज का एपिसोड भी कुछ ऐसा ही है, जहां है बिगडे हुए रिष्टों की कहानी, बे परवाख वाहिशों की कहानी, इस मासूम बच्ची के साथ ये किन्नर कौन था, जो अपने आपको इस बच्ची की मा होने का दावा कर रहा था, क्या वाकई कोई किन्नर एक बच्चे हैपी बर्दे तु भी या, बिल्कुल अपनी माँ पर गई है, आख, नाख, ओट, स्माइल, सब मेरे जैसा ही है, और होगा भी क्यों नहीं, आखिर तु मुझ सही तो बनी है, ममा को दे ख्खिर मा को ने खहोगा है, खहाओ गिर ख्ख़ूग गźलाओ, क्यों गख़ूद। वाम जढ एाद है। वरह बना पाद है मेरा पाद है वरह बनार झान झा झान हुआ हुआ हां हमने हर जगा नाकाबंदी कर दिये अगर किडनैपर कहीं से भी भागने की कोशिश करता तो पकड़ा जाएगा हमारी टीम किडनैपर को पकड़ने की पूरी कोशिश कर रही है कर दो किसी पर शक है जो आपके बच्चे को अगवा कर सके देखिए हम हमारी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं अगर यह किड्नैपिंग पैसो के लिए हुई है तो किड्नैपर पैसे मांगने के लिए आपको जरूर फोन करेगा अगर आपको इस तरीके का कोई भी फोन आता तो आप हमें तुरंद बताए हैं देखिया में हम लोग मिडिल खर्स लोग है मुश्किल से घर के खर्चे चल पाते हैं पैसे कहां होते हैं हमारे पास के हम पैसे देहीं उसको मिस्टे नाईक आपकी किसे के साथ कोई दुश्मनी है या फिर कोई जगड़ा हुआ है जो उससे चेडिया बदले की भावना में हुई हो और शायद आप उस औरोत को जानते भी हो मैडम, कमला, हमारी काम वाली बाई, उसी ने मेरे बेटे को गिड्नैप किया है काम वाली बाई, ये सब क्यों करेगी? उसने मुझे पहले कई बार बताया लड़का नहीं है मेरे को, तीन तीन लड़किया पैदा किये मेरे इसलिए मेरे सास और पती हमीशा सुनाते रहते हैं मुझे आपके जैसे थोड़े ही ना मेरा नसीब, जो पहली बार में लड़का हो जाए चुप चापना अपना काम कर, इतना क्यों गुसा कर रहे हो दिदी मैं थोड़ी ना आपके बेटे को उठा ले जाने वाली हूँ तो आपके कहनने का मतलब है कि कमला ने जलेसे मियाँ कर आपके बच्चे को किड्नैप किया क्यूंकि उसे बेटा चाहिए था ठीके आप लोग अभी जा सकते हैं अगर फिरोती के पैसो को लेकर कोई भी फोन आता है तो आप हमें बताए हम आल्रेडी आपके फोन ट्रेस कर रहे हैं ताकि किड्नैपर की लोकेशन पता चल सके हूँ सुर्वे यह संदीप के फिनांशल स्रेटस के बारे में पता करो हो सकता है ब्लैक का पैसा दबा के बैठा हो और हमें जूट बोल रहा है अगर यह किड्नैपिंग पैसे के लिए हुई है तो किड्नैपर इसका आगा पिछा तो जरूर जानता होगा अना रिशव को टार्गेट नहीं बनाता मडम अकसर ऐसे दिखा गया है कि फैमिली अपने आमीर होने का दिखावा करती है और इसी दिखावे के गलत फैमिली में खिड्नैपर उनके बच्चों को किड्नैप कर लेते हैं हम एक काम करते हैं यह कमला के बारे में इंक्वाइरी करते हैं और संदीप के आसपड़ों से उसे भी पूछताच करते हैं शायद किसी ने उस औरोत को देखा हो जब एक बज़े बच्चा गाया गुआ तब तुम कहा ले साब हम पार्किंग में थे वो गेस लोगों की पार्किंग में कोई गलत गाड़ी लगा रहा था तो मुसको सम्झा रहे थे कौन था हो रेकॉर्ड इकाओ साब इतना मात अपचि किया कि हम रिजिस्टर में एंडी करवाना भूल गया साब यह काम करो सोसाडी में जितने भी काम करने वाली आती है त्याने सफाइवाली खाना बनाने वाली बरतन मांजने वाली सब के रेकॉर्ड निका लो और सब के नंबर देदो मुझे और सोसाडी में जीते में विजटर आते हैं, सबकी इंट्री करना मत बूला, समझें? ये कमला का रहती है? कमला? मैडम, ये रेनी दो देता कुछ भी बोलती है मैडम, मैं काई को उसका बेटा उठाएगी, उसका बेटा उठाने से थोड़ी ना मेरे को मेरा बेटा मिल जाने वाला है, और वेसे भी मैडम, एक बजे में बाजु वाली बिल्डिंग में काम कर रही थी, ये तुम्हारे तीन मेरे पतिया और मेरी सास, नाइ अत्ता नाही है ते गरी मेरी सास बीमारे, मेरे पति उनको अस्पताल में लेके गए, दो तीन दिनों में उनको उपरेशन होने बाला है, उपरेशन के पैसे जमा हो गया है? हाँ, हो गया है कि यहीनभीनल के कि इवितने कि यहाँ, कि द्युक्तिनार अाइर के भाता है हभ्वत्धर समय पितलो locks ाजल वार्णनोर तीनां के पाल किये विम्हती क्रिए मेरी तुम्हार दिल्समूदेर जना साबद्टेट द्हालár पतितलों थांक्यू सिर्फ थांक्यू हुआ सिर्फ थांक्यू थांक्यू ममा अच्ट कावान एफ बुटन लेनू, रिलाक्स. कैसे? सब ठीक हो जाएगा. कैसे सब कुछ ठीक हो जाएगा? चिंता मत करो, सब कुछ ठीक होगा. हाई कब फोन है? पेशब के बार में कुछ पत बताना, नहीं तो बहु परिशान हो जाएगी. मैडम, हमने इंक्वारी कि, तो उसमें पता चला है कि कमला साज बोल हुई है. जिस बाद रिशब के किड्नापिंग होई, उस वक्वा को मिसेश भारगाओ के घर पर काम कर रही थी. और कमला का हजबन उस बाद काम पर था. मैंने वेरिफाइ किया. सुर्वे, कही ऐसा तो नहीं है? उसने ये काम अपने किसी जानने वाली औरत से करवाया हूँ. एक काम करो, ये कमला के कॉल रेकॉर्ड निकलवाओ ज़रा. ओके मैडम. और ये रिशब के लिए कोई रैंसम कॉल आया था? नहीं मैडम. नाइक फैमिली के फैनाश्यल स्टेटस के बारे में कुछ पता चला? हाँ मैडम. हमने रिवणों और संदीप दोनों के बैंक स्टेट्मेंट चेक किये. दोनों के बैंक स्टेट्मेंट से पता चलता है कि बिल्कुल मिडल क्लास लोगा है. देड़ने में एक हाउस वाइफ है और संदीप सलोन चलाता है वाचमन और पड़ोसों से पूछताच की तो उनसे भी कोई नेगडिव फिडबैक नहीं मिला सुर्वे इसका मतलब है ये किड्नापिंग पैसो के लिए तो हुई नहीं है एक काम करते हैं संदीप के सलोन जाकर पूछताच करते वो सकता है इनके बारे में वहाँ से कुछ बता चले आखिर ये किर्नर कौन था जो प्यार और धमकी सब इस्तमाल करके और संदीप जिसकी माली हालत बेहत कमजूर थी उसके बच्चे को किसने और क्यों किड्नाप किया था क्या पैसे की वसूली इसका मकसद था या फिर सच और भी भैन कोई चिल्ला रहा है? मैंने कहा था ना तुम्हें तुम्हारे जुबान से एक लफ्ज भी नी नी कलना चीए अगर फिल से तुम चिल्लाईगी तो मैं तुम्हारे खोड चला दूँ मैं तुम्हारे खोड़ा मैं तो मजग करें यह प्रणाईगी तो चोड़के क्यों चली जाना चाती है मुझे तुझे मालूम है, तुझे जनम देने में और तुझे हासिल करने में मामा ने कितनी तकलीफे उठाई है ये संदीप नाइक का सलोन ये है? येस मैम आपका नाम क्या है? चाईली आप यहाँ कितने साल से काम करेंगे है? तीन साल से यह संदीप नाइक का सलॉन में किसी के साथ या फिर कहीं आजू-बाजू कोई जगडा था? किसी के साथ कुछ प्रॉब्लम थी? जी नहीं मैम. यह साहिली, उस अक्टरिक सा जो पंगा था वो बुल ना? हा मैम, अभी एक हते पहले एक कस्टमर के साथ सर का बहुत बुरा जगडा हुआ था यह क्या हुआ मेरे फेस को? यह जेल के से गया? क्या किया तुमने? सॉरी माम. सॉरी कि बच्ची दाग तोर दूगी? प्लिस काम लान मैम, वाट है? सी, क्या किया इजसे? मेरे फेस दिला दिया I'm sorry ma'am, please be patience आप शांत हो जाएंगी, मैं सब ठीक कर दूगा एक मिनिट, तुम्हारे स्टाफ मेंसे मुझे कोई भी हाथ नहीं लगाएगा स्टैनास कोई भी हाथ नहीं लगाएगा, PLEASE दो दिन, दो दिन में तुम्हारा स्लून बद करवाओंगी जाओ बद करो, मैं भी देखता हो क्या करती है आप इतनी देर से मैं आपको समझा रहा हूँ लेकर आप समझ लेगी कोशित भी है तेक ले ना, बहुत पश्ता होगे तो उसमें उस क्लाइन को कुछ कमपनसेशन दिया था? मैं, कमपनसेशन तो तब देते ना, जब वो लेती, उटा वो तो जगड रही थी बोल रही थी, जैसे हमने उनका एक्टिंग करियर बरबाद किया है वैसे ही वो संदीव सर का करियर बरबाद कर देंगी और वैसे भी मैम, सर के पास पैसे कहां से आएंगी क्यों यह जलान अच्छा की छल रहा है, क्या कुछ खास नहीं चल रहा है सुरवे, अगर यह जलान नहीं चल रहाए, तो यह एमप्लोई की सालरी कहा से देता है नहीं माम, अभी तक किसी को दो मेने से तालरी नहीं मिली है। पड़म, सरी तक है एड्रेस और नम्मर मंगें। हम, चलो सारी का? अगर बदला ही लेना हो तमाम, तो मैं उसे जानते मार डालती। उसके बच्चे और किड्नाप करके क्या करूंगी मैं। मैं मुंबई आई थी, हिरोईन बनने के लिए। लेकिन इस चेरे के साथ कौन मुझे हिरोईन बनाएगा बताई आप। वैसे आज दो पर को एक बज़े कहा थी याप? आज एक बज़े? घर पे ही थी, और वैसे बैसे जली हुए शकल को लेके कहा जा सकती हूँ बाइदवे, अभी कहा जा रहे थी याप? अभी कुछ घर का सामान लाने के लिए ग्रॉसरी स्टोर जा रहे थी मैडम, यह एक्टरेस तो अपने ही प्रॉब्लम में फसी हुई है उपर से उसका हिरोईन बनने का सपना तूट गया मैडम, मुझे लगता है, यह सच बोल वही है शायद उसने किड़ने पंग नहीं की सुरवे, याद रखो, वो एक अक्टरेस है अच्छे तरह जानती है कब, कहां और कैसे आसु भाने है और उसका अक्टरेस बनने का सपना तूटना ही तो संदीप से बदला लेने का मोटिव हो सकता है एक काम करो, यह सारी का के भी कॉल रिकॉर्ड्स निकल वाओ ओके मैडम मैं कुमापी के पाओ जाओ एए चाहिए हाँ ठाईकए कमाला के और सारीका के आसपास कंखा है कमाला के कॉझा कई Frank टूप मोबाश कर से कईनेला हादा हाँ च्छार्टLes किड्नेपिंग के वक्त वो गर पर थी क्योंकि उसके मुबाइल के कॉल रिकॉर्ड के हिसाब से उसके मुबाइल का लोकेशन जुहू का दिखाई दे रहा है जुहू? और ये देखिए पिछले दो हफ्तों से लगबख हर रोज उसमें संदीप को कॉल भी किया है पिछले दो हफ्तों सारी का तुझे लगातार फोन कर रही है क्यों? मैडम मैडम गाली देने के लिए वो जब भी दारोपी होती थी थी न मुझे फोन करके गाली देती थी कि मैंने उसके जिन्दी की बरबाद कर दी है और मुझे छोड़ेगी नहीं तो जब हमने पूछाता तुम्हारा किसी के साथ जगडा हुआ है तो बोला क्यों नहीं? जूट क्यों बोला? मैडम ऐसी छोटी मोटी बाते सेलोर में होती रहती है और फिर मुझे लगा कि एक एक्ट्रेस ऐसे क्यों करेगी? उसका करियर बरबाद हो गया तुमारी वज़े से और तुम्हें लगता है वो कुछ करेगी नहीं वो कुछ भी कर सकती है अब घर जाओ और दिमाग पर जोड़ डाल कर सोचो जरा ऐसे कितने छोटे मोटे जगड़े और दुश्मनी है तुमारी जाओ जीव मुझे अभी तक एक बात समझ में नहीं आई किया हमसे जूट क्यों गुला ये भी समझ में आ जाएगा सुरुवे तुम्हे सारी का पर नजर रखो अगर इसका इससे कुछ लेना देना है तो वही हमें किड़ना पर तक पहुँच जाएगी और हाँ ये संदीप के भी कॉल रेकॉर्ड्स निकलवाओ कुछ तो ऐसा है जो नॉर्मल बिहेवियर के आड में छिपा रहा ही से कुछ तो आप हाँ का रहाँ क्कार ≪ येक हौह लिए प्राइसस, कुट कूल, को सम्धिश्य। माणम, हमने संदिप के कॉल रिकार्ड निकल वाय उस में एक नंबर ऐसा मिलाया जिसपर संदिप ने काफी बार फोन किया है यहां तक हे रात के दो बजे तक किसका नंबर है ये? माडम ये नंबर किसी जीनल वोरा के नाम पर रजिस्टरे हमने उसका अड्रस भी निकाला है सुर्वे ये संदीप जैसा दिखता है वैसा है नहीं मेरा बेच्चा कुछ नहीं हमरे दिशो आप लोग? निश्यप मिल गया है क्या? नहीं मिला नहीं है लेकिन मिल जाएगा फिलाल आपसे पुष्टाश कर लिए Mr. Naik हमें बताएए ये जीनल वोरा के साथ आपका क्या रिष्टा है जी वो मेरी क्लाइंट है स्तलून में ये तुमारे कॉल रेकॉर्ड्स क्या आपने हर क्लाइंट के साथ रात को एक बचा तक बात करते हो क्या? क्या ये जीनल वोरा स्पेशल है तुमारे लिए? वो मैं ये जी मैं वो सब बंद करो और सच मताओ कौन है वो? जी वो मेरी कलफिन थी थी मतलब क्या बोल रहा हूँ? क्या बोल रहा हूँ ये तुम? देखो आप ऐसा कुछ नहीं है मैं सब कुस तोड़ चुका हूँ थी न वो तुमाई गल्फिन? देखो ती मेरी गल्फिन? तुमने उसे इंता मड़ा चूट बोला आप ठोड़ा शांत रहेंगी संधिया करो अभी कुछ नहीं है मैं तुमें बताने वाला था मार कही तुमाई रेनु तुमारे लिए रेनु ए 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 एकट अप्चु बस आणे आम तब रशांची उत्तर दे बैट सर चल बोल अभी अफैर क्यों तोड़ा मैडम मुझे समझ में आ गया था कि मैं गलत कर रहा हूँ मैंने खुद को उससे अलग कर लिया मैं कभी उससे मिला नहीं पार दूँ ना उसको फोन किया ना कभी मिला उसको मैंने बात के यर्किन कीज़ा मैडम ये संदीप अभी भी जूड बोल रहा है मुझे लगता है हम अपने तरीके से इसे जख्का देते हैं तो शायद सब कुस साच उगल दे सुरवे हम ये तहकीकात रिशब के लिए कर रहे हैं ना के संदीप के एक्स्ट्रमराइटल आफेर के लिए अगर सक्ती बारत है तो ये बात किड्नापर तक पहूँचेगी और किड्नापर बच्चे को नुक्सान पहुचा सकता है हो सकता है जीनल आज भी संदीप से प्यार करती हूँ और रिशब उसके रास्टे का सबसे बड़ा रोडा हो हो सकता है ये बीबी को छोड़ सकता है, लेकिन बच्चे को नहीं छोड़ना चाहता है हो सकता है, पैड़ मुझे लगता है, मैं जीनल को उठा लेना चाहिए क्योंकि उसके पास ही किड्नापिंग का स्रॉंग गोटेव है एक काम करो, ये जीनल पर नज़र अपने के लिए अपने कॉंस्टेबल लगा दो जीनल या सारी का, दोनों में से एक हमें किड्नापिंग या बच्चे तक पहुचा सकती है मुझे बताओ, ये खाना आपके लिए कौन लेकिया है ममा, गुड़, गुड़, ये लो, खाओ आपको पता न, मैं नॉन्विज में गाती, फिर भी आप हमें से यही क्यों लाती हो क्योंकि ममा को नॉन्विज बहुत पसंद है आखिर तुम मेरा अंचो हो, मेरा हिस्सा हो, इसलिए तुम भी वही खाओगी जो ममा को पसंद है है ना? चलो खाओ वो चुर्टी आरिया, मैं नहीं खाओंगी पुलिस को यकीन था कि रिशब को किसी औरत ने अगवा किया है पर क्यों और किसने ये सवाल अभी मन रहा रहा था रिशब के अपरण को 24 घंटे बीच चुके थे लेकिन अपरण करता की तरफ से अभी तक कोई रैंसम कॉल नहीं आया था पुलिस अपरण की हर वज़े तलाश रही थी अपरण करता तक पहुचने में देरी करना रिशब की जान को खत्रे में डाल सकता था देख वे देख में देख वे दे लेकिया लेकिया यो कि रिशब कहा है, कौन रिशब मैं किसी रिशब को नहीं जानती, सुर्वे, हाथ बगा, आप क्या ढून रहा है, बताईए तो सही, पैडम, बच्चा यहाँ है, पैडम, लेकिन यह रिशब नहीं है, यह पच्चा मेरा और संदीप का है, शादी शुधा नहीं हूँ, इसलिए इसे अपने साथ नहीं रख सकती, इसलिए अपनी बाई लटा के पास रखा है, मैं उसे इसके खर्चे के पैसे देती, वो पैसे मुझे संदीप ही देता है, तो रिशब के होते हुए संदीप आपको और आपके बेटे को एकसेप्ट नहीं कर रहा था, इसलिए आपने रिशब को किड्नाप किया, क्या, रिशब किड्नाप हो गया, हुआ नहीं है, आपने करवाया है, सर, मैं मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, सच में, सच में नहीं किया, मेरा और संदीप का रिष्टा तो ख के पास थी, मैं वहाँ इसलिए गई थी, कि संदीप मेरे कॉल्स नहीं उठाडा था, वो मुझे इग्नॉर कर दाता मैं, और तो और उसने मेरे बच्चे के खर्चे के पैसे भी देना बन कर दिया, तो मैंने सोचा कि अब उसके खर्चा कर ये उससे बात करना ठीक होगा, इसल इस घर में कोई नहीं है, आपको किसे मिलना है, उच्ची वो, रेनो अभे भी निचे गई है, और संदीप भाई सब काम पे गए, आप मुझे अपना नाम बता दो, और लोग आएंगे तो मैं उन्हें बोलूँगी, मैं नहीं ठीक हांगी, मेरी बात का यकीन कीजे मैम, मैं मैंने अज़ा कुछ नहीं किया, मैंने रिशब के साथ कुछ नहीं किया, ठीक है, आप जा सकती है, लेकिन हमारे परमिशन के बगर शेहर से बहार मत जाईएगा, सुरवे, ये संदीप ने जीनल के साथ जो कुछ भी किया है, उसके बाद तो जीनल के पास स्ट्रॉंग मोट संदीप से बदला लेनी का, और मेरे क्याल से उसके लिए उसने रिशब को चुना है, मुझे लगता है ये उसने खुद नहीं किया, किसी और से करवाया है, एक काम करो, ये जीनल की बाई लता, उसकी इंफरमेशन निकालो, और रेनु के पड़ोसन से पुष्टाच करो, य जीनल सच बोल रही है, जूट。 बाबा के साथ घर पे ही थी तुम्हारा मोबल नमबर दो हाँ, 9-8-2-2 मैडम, सारीका के मोबल का लोकेशन जो जो जुह का दिखाई दे रहा था वो सी ग्रेट के प्रोडक्शन आ उसको आउफिस है और इंक्वार के दर्मांद पता चला है कि उस प्रोडूसर से सारीका का आफिर चल रहा है इसका मतलब सारीका अपना आफिर चुपाने के लिए हमसे जूट बोल रही अच्छा यह जीनल के बाई के बारे में कुछ पता चला है? हाँ मडब, लता के मॉबाईल का लोकेशन सवरप के किड्नापिंग के बगत लता का घर का ही है और नीतू के पडोसियों से जब हमने पूश्चाश की तो उन्होंने बताया के जीनल को संदीप का डोरबेल बजाते वक्त उन्होंने देखा है सुर्वे या तो हम गलत दिशा में तहकीकात कर रहे हैं या फिर ये संदीप और जीनल अब भी हमसे कुछ छुपा रहे है अगर इन ओरतों में से किड्नापिं की जगह पर कोई नहीं था तो फिर वो कौन ओरत हो सकती जिसने रिशाप को किड्नाप किया हो कुपापी कुपाज शाला है। तु महारी रखनली हो किमदेश से मों मेरी बेंटे को उटा के लेगई है देखो कही तरह! टेखो! तु भी पता है! उटाकर लेगई हुशा देखा हाँ जाल से मार की कि टुड़े लुदे! क्या करेग्या है? मेरे बात स्थुनो운, रेनू, विर इश्ब के से लावा त earnest अ मेरे बेटा है Si ये बात चिपायए कि और हमसे save मेरे सालून की स्थाप को सेल्ली तक नहीं दी मैडम जी नल को कहा से दी पाता मैडम लेकिन है और समगे लेकुओ दो सभी तैयारी नहीं थी मैंडू, वो मुझे ब्लैक्मेल कर रही थी, कि हमारे बारे में लेडू को सब कुछ बता रही है, तो क्या कर कर रही है, बहुत लंबा रेकॉर्ड है तुम्हारा, ब्लैक्मेल और किड्नैपिंग के बारे में तो जानते हैं हम, और कुछे तो बोलो, बोलो रिशब को कैसे चापाएगा, सबीब, सबीब, क्या हुआ, यहाँ मिला मुझे, एक हाथ पैसा दे और दूसरे हाथ अपना बच्चा ले, पैसा कितना और किधर लाना है, जल्दी बताएंगे, आप घबराईए मैं, उल्टा उसने हमें लीड दिये, अब यही चिठ्थी हमें किड्ना पर पहुचने का रास्ता दिखाएगी, बड़, एक मिन ज़र, आप लोगे ही बटे है, बड़, मैंने उस बेडिंग के विजिटर रेकॉर्ड चेक है, लेकिन उसमें से कोई बेंटर नहीं मिले, इस पर ये शक्की आजा सके, कि उसने वो चिठी महा रखियो, लेकिन हा, कमला बेडिंग में आई थी काम करने के लिए, लेकिन वो भी वो स्विंग की तरफ गई नहीं, सुर्ग अगर बहर का कोई इंसान आया नहीं है, तो ऐसा तो नहीं है कि घर के ही किसी इंसान ने चिठी दर्वाजे पर लगाई हूँ, मैडम कहीं आपका श्रत इन दोनों की उपर ज्यादा पड़ा ही नहीं किये, मुझे लिखना पड़ना ज्यादा आता नहीं, जितना लिखना आता है उतना लिखो आपको दिये हुए किसी भी सेंपल से मैच नहीं करते ही, देखे जितनी देर होगी खत्रा उतना ही बढ़ता जाएगा, और हमारे पास जादा वक नहीं है, सो प्लीज आप दोनों याद करने की कोशिश कीजिए, आपका कभी भी किसी के साथ भी कोई जगडा हुआ था या चुझारि पर दुश्मनी है, जाय माडम, हमारे तो किसी से की दुश्मनी है, पर हो सकता है कि रेलो के पापा की किसी से दुश्मनी हो और उसकी वेज़े से हमारे बच्चे को… तुम अपनी कर्थुतों के Зд lot कर्दुतों का प्र मेरे पापा पी लगा रहे हूओ, और तु क्या रिशब किड्नाप हो गया और किसे ने मुझे बताया तक नहीं आपके दामात का कहना है कि आपके किसी दुश्मनी की वज़े से रिशब को किसे ने किड्नाप किया है हमारे बिजनेस में ये दुश्मनी होते रहती है मगर वो दुश्मनी हम बिजनेस में ही निकालते हैं। ऐसे नहीं होता कि किसी के घरवाले को किट्नाप करने लगेंगे। ये आपके दामाग के बारे में क्या कहना है आपका। उसके बारे में क्या कहना है जो हैसो है। नसीब खुटा है उसका। और आपकी बेटी रेनू, उसके बारे में? रेनू के बारे में तो वो एक अब अच्छी लड़की है? मैडम मला, एक गोश्ट कुप खटकते हैं. इतना रईस आदमी होने के बाउज़त भे, उसने अपनी बेटी की शाधी संदीप जैसे मिडल क्लास लड़के क्या सत क्यों की? सुर्वे खटकने वाली बात एक नहीं, दो हैं. एक, ये रेनु के बारे में पूछने के बाद येश्वन्त इतना बेचेन क्यों हो गया था? और दूसरी, जब रेनु को दर्वाजे पर चिट्थी मिली किड्नापर की, तब संदीप कहां था? मैड़ मैंने उसे पूछताच की, तो उसने कहा कि उस वक्त वो बात रूमे था? सुर्वे हो सकता है, बेशक चिट्थी किसी और ने लिखी हो. और रेनु ने शौक होने का नाटट किया और हम सबको दिखाने के लिए. कुछ तो ऐसा है इस रेनु के बारे में जो हमें पता करना पड़ेगा. और इसके लिए हमें उसके पास में जहकना पड़ेगा. एक काम करा सुर्वे. ये रेनु के सारे रिष्टेदार, कॉलेज के दोर, यश्वन के आजुबा जो रहने वाले, सबसे पूश्टाच करो. हो सकता है इस किड्नैपिंग के तार आज नहीं, कुछ साल पहले ही बिछे हो. हो सकता है. पुलिस ने रेनु के पिता के घर में रेनु के बच्पन से काम कर रहे, स्टाफ से पूश्टाच की. उसके कॉलेज में जाकर उसके अतीद को खंगाला, जहां उन्हें रेनु के कॉलेज के दिनों की करीबी दोस्ट के बारे में पता चला. और साथ ही कुछ ऐसा भी पता चला, जो शायद उन्हें रिशब तक पहुचा सकता था. इस अपरण के तार, वर्तमान से नहीं, अतीद से जुड़े हुए दिखाई दे रहे थी. आईए. मैडम, यह सुरे का रंगर कर, रेनु की कॉलेज रेनु की फ्रेंड. मैम, रेनु लड़की बुरी नहीं थी. वो एक रिच फैमिली से ब्लॉंग करती है. इसलिए बस थोड़ा सा एटिटूट में रहती थी. इसके अलावा, रेनु के बारे में ऐसा कुछ था, जो आपका इबनॉर्मल लगा? मैम, कॉलेज में रेनु का एक बॉइफ्रेंड था. निखिल सोमन नाम का. निखिल सोमन? मैम, उन दोनों का अफै लगबग दो साल रहा था. उसके बाद अचानक से रेनु कहीं चली गई. निखिल ने उसे बहुत ढूनने की कोशिश की. लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला. मैम, मुझे कुछ दिन पहले ही रेनु मिली थी. मुझे तो तब ही पता चला कि उसकी श मुझे कुछ देखो मैं रेडियो गई. अब चलते हैं पाक? अरे? पहले मैं अपनी प्रिंसिस को चलो ना! प्रिंसिस अभी नो बहुत धूप है तो हम शाम को जाएंगे, ओके? हाँ, अब ही जाना है मुझे. अच्छे बच्चे जिद नहीं करते हैं, ओके? आप मेरी ममा नहीं हो! ऐसे नहीं कहते है, ऐसे नहीं कहते है. नहीं हो आप मेरी ममा! अले! Mrs. Renu, यह नेकिल सोमन कोँ है? देखिए, Mrs. Renu, आपके पर्सनल लाइफ में हमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है. रिशब को ढूड़ने के लिए सारी चीजे बहुत इंबॉटन है. तो प्लीज, जो कुछ भी सच-सच है, वो बताईए. आखरी बार आप निखिल से कब मिली थी? कुछ महीने पहले. Renu! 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 मेरा पीछा मत करो, प्लीज! मेरी शादी हो चुकी है! मेरा एक बच्चा भी है! और अब ना, तुम्हारे और मेरे बीच में कुछ नहीं पचा है! Don't worry! मैं तुम्हें फॉलो नहीं कर रहा हूँ. सिर्फ मुझे इतना बता दो, मेरा बच्चा कहा है. उसका बच्चा मतला? डिग्री खतम होने से, छे महीने पहले. मैंने कॉलीज इसलिए छोड़ा था. क्योंकि मैं प्रेग्निंग थी. और उस बच्चे का बाग निखिल था. आप निखिल के बच्चे की माँ बनने वाली थी और आपने उसे छोड़ दिया. क्यों? कैसे बताओ? बहुत सदा शरम की बात है. वे एक आपमी के साथ साथ एक औरत बनके भी रहना चाहता था. टॉकृत रहलाक बच्चे अंचे का और भी रहना है? वी निख से पिरश दोल रहना चाहता है. वी पिरश भी रखिल के अपश्वा दाओता उसे जो आना, ऐसे वाल रहना है रहना है. भाज़ के बात अ बच्चे का थारमार, मुझे अपनी शाकल मत थिखाना तू नहीं देखा, लेकि मेरे प्रेगनेट होने की बाद, मेरे बाबा को पता लग गई थी, उन्होंने मेरी डिलिवरी अपने दोस के हॉस्पिटल में करवाई थी, भाई पे मैंने बच्चे को जनम दिया था, मतलब निखिल उसी बच्चे को ढून रहा था, ऐसा कैसे हो सकता है म मेरे बाबा ने खुद मुझे बताया था, कि मैंने, मैंने बरे हुए बच्चे को जनम दिया था, तो क्या ये बात आपने निखिल को बताई थी, जितना चाय उतना चुपाल, मैं उसे दून के रहूंगा, समझी तो, डिलिवरी कॉन सा हॉस्पिटल में हुई थी, क्या बच्चा वाकई मरा हुआ पैदा हुआ था, लड़की पैदा हुई दे रहे इन्नों को, मैंने अपने एक एंपलोई के पास उसे छोड़ दिया, उसे बच्चे नहीं थे और पैसों की भी ज़रूरत थी, रिया नाम है उस लड़की का, वो एंपलोई कहा रहता है, रिया का है, मैंने पूछा बच्ची कहा है, मैंने पूछा बच्ची कहा है, मैडम वो तीन मेने पहले किड्नैप होगी मैडम, क्या, तो बच्ची की किड्नैपिंग की कंप्लेंट लिखवाई थी पुलिस में, नहीं मैडम, बच्ची किड्नैप होती हो, तुम लोग पुलि हां मैडम मैंने देखा था किसने उठाया था आदमी था औरत थी एह रिय रिय मैं रिय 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 मैडम वो किन्नर था उसने साड़ी पेनी हूई थी निखिल और किन्नर के भीज क्या कनेक्शन है सुर्व एक काम करा रेनु के कॉलेज जाओ और निकिल के अद्मिशन फर्म से उसका फोटो लेकरा मेडम अद्मिशन रिकॉर्ड से यह फोटो मिली है तेकिन इसमें तो वे काफी छोटा लग रहा है और अब तक तो शायद इसका हुरिया भी चेंज होगा सुरू एक काम करा यह स्केच आर्टिस्स को बोल कर इस लड़के के फोटो से 22 साल के आदमी का स्केच बना और दूसरे स्केच में उसी का औरत बना ओके में अरे महादिव सुनो इस फोटो में जो इंसाने उसके तुझे दो स्केच बनाने एक यह 32 साल का होगा जब कैसे दिखा देगा वैसा और दूसरा आउर्ट की देश में मैडम स्केच रेड़ी होगे सुरुवे इसे हर जगा सर्क्यूलेट करो और हाँ यह रेनु और शोभा को भी दिखा यह निखिल ही है निखिल? यह निखिल है कौन? और इस्पेटर साब आप यह स्केच आप पेरी पत्तिकों की दिखा रहे है नहीं मैडम यह वो किननर नहीं है सुरुवे? यह निखिल को औरत बनने का शौक है लेकिन वो किननर नहीं है और इस तरह के लोग जब रस्ते पे आते हैं तो उनके साथ हसी मजाख होता है हो सकता है उसके इसी शौक के वज़े से उसका किसी के साथ पंगा हुआ हो और पुलिस में कोई केस दर्ज हुआ हो एक काम करो सारे स्टेशन में अलट करवा दो इस तरीके का कोई भी केस अगर दर्ज हुआ है तो हमें डिटेल्स बेजे निखिल की जानकारी के साथ पुलिस की रिया और रिशब को बचाने की उमीद बढ़ चुकी थी उन्हें लग रहा था कि दोनों अपरण निखिल नहीं किये हैं लेकिन हकीकत कुछ और थी निखिल के पास तो सिर्फ रिया थी तो फिर रिशब कहां था क्या रिया और रिशब की किड्नापिंग अलग-अलग थी या निखिल और उस किंणर में भी कोई कनेक्शन था और तभी इन्वेस्टिगेटिंग टीम को एक पुलिस स्टेशन से निखिल के खिलाफ दर्ज हुए एक केस से उसके बारे में कुछ और चांदकारी मिली अड़न, मालमणी पुलिस स्टेशन में निखिल के खिलाफ एक कंप्लेंट डर्ज है और जिसमें उस पर आरोफ है कि आवरत के भेस में उसने पब्लिक प्लेस में जगडा भी किया और मार्पिड भी की good finally हमारे आत लगी गया ये address के लिखाया in complaint मुषका oh mere princess I'm really sorry आपको ममाकी बाद सुननी चाहिए ना यह लो, पानी हुर पानी पियो good girl A princess आप ममाकी बाद सुनोगे ना चुछ बेटी, कोई आया है दरवाजे पे, नहीं देख के आते हैं. तब तब तुम यहां रेस्ट करो, रेस्ट करो. कुछ आप्टोंगी मिडम, हमारे कमपणी ने चुट्टु बच्चों लुक लिए साभून लॉंच के आप देखना चाहेंगी मिडम? बच्चों के लिए ये ना? हाई ये यह हमदर है ये! क्यांकर, अपिसर! अपिसर, अपिसर! अपिसर, क्यांकर है? क्यांकर हुआए? ये! अपिसर, क्या हुआ, हाटिज मिए? रिया ये कुछ नहीं होगा दरोबत बेटा हम रहनों नच वे कुछ नहीं होगा मेरी मेटी है रिया रिया तो बिल गई है अब ये बता, रिषव का है बता! पतें, आख शोदा फॉक्त में रिषभ का बॉक्त पाया है कौन कुछ गोलेगा ले चलो इसको मैंने कुछ किया उनिया है इल फाट प्रफ पोर ने कल ले ना मेंड़ एम्टार चल तू डरो ने डरो नी तो डेखो हम जानते कि तुमने रिषभ को अगवा करवाया यह तो अगर बेटी चाहिए, तो बताओ रिशब का है रिशब मेरे पास नहीं है, वो बभीता के पास है कौन बभीता? बभीता एक किन्नर है बभीता कितनी रोती है रे तू मैंने कहा नो पैसे दूंगी मैं, मैंने जबान दी है पर पहले मेरी बेटी लाकिये दे मुझे उसके बाद ऐसी पार्टी बताओंगी कि जनमबर यहां बैट के खा पाएगी देगी, डेन बभीता ने मुझे मेरी बेटी लाकिये दी थी, रिया अलीड के बदले में मैंने उसे रेनु के बेटे रेशब को उठ्वाने का आइडिया दी और तुनी इस ब इसले है टाकि तो रेनु से बदला ले सके सिर्फ रेनु से नहीं उसके बाप से भी मेरी बेटी छीनी थी उसने मुझसे किसले मैंने पुलिस को बभीता के ठेकाने से रिशब मिल गया लेकिन पुलिस ने वभीता को भी ढून निकाला और आज वो सलाखों के पीछे निखिल को भी अभरण की साजिश और वभीता को उकसाने के लिए सजा हुई और सबसे सुकून की बात तो ये है कि संदीप ने रिया को अपना लिया और एक ऐसे स्याह अतीत का अंत हुआ जिसने वर्तमान की चड़े हिला दी थी किसी के किये की सजा किसी और को मिली और रिशब बेवजा यहू में घुन की तरह पिसकर अपने बोलने की शमता इसी अंजान वज़ा से खो बैठा रिश्टों का बनना बिगड़ना जितना आसान दिखता है उतना होता नहीं इसलिए रिश्टों का चुनाव बहुत सोच समझ कर करें क्योंकि कब अतीत वर्तमान में आकर खड़ा हो जाए कहा नहीं जा सकता और जिसका अंजाम कई बार बहुत महंगा हो सकता है इसी विचार के साथ मैं अनूप सोनी अब आप से विदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में एक और चौका देने वाले केस के साथ, तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें और देखते रहें Crime Patrol डायल एक शून शून, सबक एक को, सीख, हम को, चैए